दिल्ली में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर आम आदमी पार्टी अभी से ही अपनी तैयारियों में जुट गई है। इस बीच दिल्ली में आम आदमी पार्टी की पीएसी की बैठक हुई और बैठक में 20 उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट आपने जारी कर दी है। दूसरी लिस्ट में भी कई नेताओं के टिकट काटे गए हैं तो कई की सीटों को बदल दिया गया है। आपने इस बार दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia की सीट बदल दी है और इस बार उन्हें पटपड़गंज की जगह जंगपुरा से चुनावी मैदान में उतारा गया है। आपको बता दें कि अभी हाल ही में आम आदमी पार्टी में शामिल हुए Avadh Ojha अब पटपड़गंज से चुनावी मैदान में हैं। इसके अलावा शाहदरा से जितेंद्र सिंह शंटी को चुनाव मैदान में उतारा है। आपको बता दें कि Avadh Ojha और जितेंद्र शंटी आम आदमी पार्टी में कुछ ही दिन पहले शामिल हुए थे। आइए अब आपको बताते हैं कि आपने किसे कहां से टिकट दिया है। तो सबसे पहले आपने नरेला से दिनेश भारद्वाज, तिमारपुर से सुरेंद्र पाल सिंह को, सुरेंद्र पाल सिंह बिट्टू को टिकट दिया है। वहीं आदर्श नगर से मुकेश गोयल टिकट पाने में कामयाब रहे। मुंडका से जसबीर कार्ला आपका प्रतिनिधित्व करेंगे। मंगोलपुरी से राजेश जाटव धर्म रक्षक चुनाव मैदान में है। रोहिणी से प्रदीप मित्तल को टिकट दिया गया है और चांदनी चौक से पुनर्दीप सिंह साहनी चुनाव मैदान में है। पटेल नगर सीट की बात करें तो यहाँ प्रवेश रतन है चुनावी मैदान में। मादीपुर से राखी बिरला और जनकपुरी से प्रवीण कुमार, बिजवासन से सुरेंद्र भारद्वाज चुनाव मैदान में है। पालम से जोगिंदर सोलंकी को चुनाव मैदान में उतारा गया है। जंगपुरा से Manish Sisodia को टिकट दिया गया है। आप संयोजक अरविंद केजरीवाल ने देवली से प्रेम कुमार चौहान, त्रिलोकपुरी से अंजना पारछा, पटपड़गंज से Avadh Ojha, कृष्णा नगर से विकास बग्गा, गांधीनगर से नवीन चौधरी, शाहदरा से पद्मश्री जितेंद्र सिंह शंटी और मुस्तफाबाद से आदिल अहमद खान को टिकट दिया है। जंगपुरा से टिकट मिलने के बाद Manish Sisodia ने अपने पोस्ट में ट्विटर पे लिखा कि अरविंद केजरीवाल जी और आम आदमी पार्टी का तहे दिल से आभार, जिन्होंने मुझ पर विश्वास जताते हुए जंगपुरा से चुनाव लड़ने की जिम्मेदारी दी। मैं खुद को एक शिक्षक मानता हूं, राजनीतिज्ञ नहीं। पटपड़गंज मेरे लिए सिर्फ एक विधानसभा क्षेत्र नहीं बल्कि दिल्ली में शिक्षा क्रांति का दिल था। Avadh Ojha को पटपड़गंज से चुनावी मैदान में उतारने पर Manish Sisodia ने कहा कि जब Avadh Ojha जी पार्टी से जुड़े और उन्हें चुनाव लड़ने की मांग उठी तो मैं यही सोच पाया कि एक शिक्षक के लिए पटपड़गंज से बेहतर सीट कोई और नहीं हो सकती। एक और शिक्षक को पटपड़गंज की जिम्मेदारी सौंपते हुए मुझे खुशी है। Manish Sisodia ने अपने पोस्ट में आगे ये भी लिखा कि मैं अब जंगपुरा में सबके साथ मिलकर वही काम करने के लिए तैयार हूं जो पटपड़गंज में शिक्षा, सेवा और विकास के लिए किया। मेरे लिए राजनीति सत्ता का माध्यम नहीं बल्कि शिक्षा, ईमानदारी और जनता की भलाई का जरिया है। पटपड़गंज से जंगपुरा तक मेरा संकल्प अडिग है, दिल्ली को और बेहतर बनाना। आपका भरोसा मेरी ताकत है। जय हिंद। अब आपको बता दें कि इससे पहले आम आदमी पार्टी ने अपनी पहली लिस्ट में 11 उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया था और इस लिस्ट में छह ऐसे उम्मीदवार थे जिन्हें हाल ही में कांग्रेस और बीजेपी से आप में शामिल कराया गया था। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी ने भी दिल्ली चुनाव को लेकर अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। इसके साथ ही पूर्व सीएम अरविंद केजरीवाल को घेरने के लिए बीजेपी के टॉप नेताओं ने बैठक कर रणनीति भी बनानी शुरू कर दी है। दरअसल बीजेपी ये मानकर चल रही है कि इस बार दिल्ली विधानसभा चुनाव में उसके लिए सबसे बेहतर संभावना है। यदि पार्टी ने अपने सभी पत्ते सही तरीके से खेल दिए तो इस बार विधानसभा चुनाव में उसकी सरकार बन सकती है। यही कारण है कि पार्टी ने अभी से बेहद सधी हुई चाल चलना शुरू कर दिया है और केजरीवाल को घेरने में जुट गई है। पार्टी एक साथ दो फ्रंट पर तैयारी कर रही है। सबसे पहले तो अरविंद केजरीवाल की मुफ्त की घोषणाओं को टक्कर देने के लिए उन संभावनाओं पर विचार कर रही है जिसे चुनाव में वो जनता के सामने वादे के तौर पर ला सके। बीजेपी नेताओं का मानना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बीजेपी ने जिस तरह पूरे देश में गरीब लोगों को मुफ्त घर उपलब्ध कराए हैं, राशन योजना, आयुष्मान योजना के अंतर्गत लोगों को मुफ्त इलाज की सुविधा दी है, उससे पार्टी की विश्वसनीयता गरीब वर्ग के बीच बढ़ी है। दिल्ली की जनता भी उसके दावों पर भरोसा कर ले तो अरविंद केजरीवाल की मुफ्त की योजनाओं को टक्कर देते हुए चुनाव में उसे पटखनी दी जा सकती है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।